नमस्कार, मैं डॉक्टर नीता चौहान, सहायक आचार्य, राजनीति विज्ञान, राजकीय महाविद्यालय केकड़ी। आज बीए फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट का इस ऑनलाइन क्लास में हार्दिक स्वागत। चूँकि आपकी एडमिशन की जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुकी है और अब हमारे महाविद्यालय के तीन ग्रुप भी बन चुके हैं और इसी के अंतर्गत जिन जिन स्टूडेंट्स के पास में पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट है उनके लिए यह ऑनलाइन क्लास जो है वो आज से हम शुरू कर रहे हैं। जब हमारा व्हाट्सएप ग्रुप बना तो सबसे पहले हमने बीए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट पेपर राजनीतिक सिद्धांत, इसका पाठ्यक्रम और जो जो चैप्टर्स आपके टोटल हैं उन सब का की जानकारी जो है वो आपको व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से दी थी। इसी क्रम में आज से हम अपने चैप्टर जो भी हैं उनका शुभारंभ कर रहे हैं। तो सबसे पहले अपनी ये जो पुस्तक है राजनीतिक सिद्धांत, जो हमारा फर्स्ट पेपर है, इसके अंतर्गत सबसे पहले हम जो फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे वो है हमारा राजनीतिक सिद्धांत, आशय, प्रकृति और महत्व। आप सभी स्टूडेंट्स अभी ट्वेल्थ करके आए हैं और ट्वेल्थ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ में आपने राजनीति विज्ञान के बारे में कुछ संक्षेप में स्टडी भी की हुई है। तो उसी क्रम में अब आपको थोड़ा सा सरल भाषा से जटिल भाषा की ओर हम लेकर चलते हैं और अपना पहला जो चैप्टर है राजनीतिक सिद्धांत, आशय, प्रकृति और महत्व, इसको विस्तृत रूप से हम इस वीडियो के माध्यम से पढ़ने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले हमारे लिए यह जानना जरूरी है कि राजनीतिक सिद्धांत जो है वो क्या है। राजनीतिक सिद्धांत अगर हम देखें तो राजनीति विज्ञान की प्रथम आवश्यकता कहा जाता है। इसे केवल राजनीतिक सिद्धांत ही नहीं कहते, बल्कि इसके लिए राजनीतिक दर्शन, राजनीतिक चिंतन, राजनीतिक विचार जैसे समानार्थक शब्दों का प्रयोग भी किया जाता है। सामान्यतः अगर हम कहें कि राजनीतिक सिद्धांत जो है वो उन सिद्धांतों के, वो जो विद्वान हैं उन विद्वानों के गहन शोध व चिंतन का परिणाम है जो राजनीतिक यथार्थताओं या राज्य से संबंधित विषयों के सैद्धांतिक विवेचन की कोशिश करते हैं। यानी राजनीति विज्ञान की जो सैद्धांतिक प्रक्रिया है, उसे जानने का प्रयास जो है वो राजनीतिक सिद्धांत है। तो अगर हम कहें कि राजनीति विज्ञान की पहली आवश्यकता जो है वो राजनीतिक सिद्धांत है, तो इसमें किसी प्रकार की कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। जब हम अध्ययन की बात करते हैं तो हम पाते हैं कि किसी भी विषय को एक स्वतंत्र अनुशासन बनाने के लिए स्वयं को दिशा निर्देश और विकस तथा विकसित करने की सामर्थ्य होनी चाहिए। एक स्वतंत्र अनुशासन के लिए यह भी ज़रूरी है कि उसका अपना विषय क्षेत्र हो, वो स्पष्ट हो, निश्चित हो, निश्चित उसकी मान्यताएँ हों और अध्ययन के संबंध में भी उसकी अपनी मान्यताएँ हों, विकसित पद्धतियाँ हों, प्रविधियाँ हों। यानी इन सब के साथ और जिस चीज़ की आवश्यकता होती है वो है एक अनुभवात्मक, विकसित और रचनात्मक सिद्धांत होना चाहिए। सैद्धांतिक विचार विमर्श को समझने के लिए हम सबसे पहले ये जानेंगे कि दृष्टिकोण या उपागम क्या है। जब हम दृष्टिकोण की बात करते हैं तो दृष्टिकोण का अर्थ है कि मानकों का एक समूह जिसके आधार पर सैद्धांतिक विचार विमर्श के लिए प्रश्न और आधार सामग्री को लेने और छोड़ने का निर्णय किया जाता है। यानी राजनीतिक सिद्धांत से पूर्व जब हम दृष्टिकोण की बात करते हैं तो उसमें यह एक मानकों का समूह है जो कि विचार विमर्श के लिए प्रश्न और आधार सामग्री को लेता है और छोड़ने का निर्णय करता है। जब हम दृष्टिकोण से आगे बढ़ते हैं तो उसका अगला चरण सिद्धांत कहलाता है। जब दृष्टिकोण का कार्य विचाराधीन विषय के बारे में समस्याओं और आधार सामग्री के चुनाव से आगे निकल जाता है, तब वह क्या रूप लेता है, तब उसे हम सिद्धांत कहते हैं। सिद्धांत अगर हम कहें तो वे तर्कसंगत अनुमान हैं जो किसी भी घटनाक्रम के मूल कारणों की विवेचना करते हैं। सिद्धांत के माध्यम से किसी वस्तु की व्याख्या करने का प्रयत्न किया जाता है, यानी सिद्धांत का मुख्य कार्य क्या है? व्याख्या करना। तो सिद्धांत को हम व्याख्या के रूप में भी, किसी भी बात की व्याख्या करने के रूप में भी प्रतिपादित कर सकते हैं। जब बात आती है राजनीतिक सिद्धांत के प्रतिपादकों की, तो सबसे ऊपर नाम आता है डेविड ईस्टन का।
आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत के निर्माण में, प्रसार में सबसे ज़्यादा योगदान अगर किसी ने दिया है तो वह डेविड ईस्टन के द्वारा दिया गया है। उन्होंने अपनी जो रचनाएँ थी उनमें सिद्धांत के महत्व का प्रतिपादन किया। उनका कहना था कि इस अनुशासन का भविष्य उसके भविष्य निर्देशन एवं सामंजस्य की समस्या हल करने की शर्त जो है वो राजनीतिक विकास है। अनु, अनुभवात्मक जो ज्ञान होता है वो अपने आप में कभी भी पूर्ण नहीं होता। आंकड़ों और तथ्यों के बाद वैज्ञानिक उद्यमों में बहुत कुछ नयापन आता है। अनुशासन या विषय के आत्मरक्षण की दृष्टि से अगर देखा जाए तो आंकड़ों और तथ्यों के जो अथाह सागर है उससे निपटने के लिए नियंत्रित और परिमापित किया जाना चाहिए। इसके लिए किसकी आवश्यकता है? एक सामान्य सिद्धांत की आवश्यकता महसूस की गई, जो कि अनुशासन के रूप में राजनीति विज्ञान के समस्त विषय क्षेत्र को दिशा निर्देश, सामंजस्य एवं व्यवस्था प्रदान कर सके। जैसा कि डेविड हेल्थ ने कहा, राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक जीवन जिसमें सरकार भी है, राज्य भी है, समाज भी है और मनुष्य, इनकी राजनीतिक क्षमताओं की प्रकृति, उद्देश्य, लक्षणों का विवेचन निहित होता है। यानी ओवरऑल राजनीतिक सिद्धांत में हम सब कुछ देखेंगे, राज्य भी देखेंगे, सरकार भी देखेंगे, समाज को भी महसूस करेंगे और मनुष्यों को भी। इन सब की राजनीतिक जो क्षमताएँ होती हैं उनकी प्रकृति, उनके उद्देश्य, उनके लक्षणों का विवेचन किया जाता है। अब हम पढ़ेंगे राजनीतिक सिद्धांत की प्रकृति। जब हम राजनीतिक सिद्धांत की प्रकृति की बात करते हैं तो दो दृष्टिकोण सामने उभर कर आते हैं। एक दृष्टिकोण है परंपरागत दृष्टिकोण और दूसरा दृष्टिकोण है आधुनिक दृष्टिकोण। परंपरागत दृष्टिकोण जिसमें प्लेटो से लेकर कांट, हीगल, ग्रीन तक जो राजनीतिक शास्त्री थे उन्होंने राजनीतिक सिद्धांतों के एक काल्पनिक स्वरूप का या दार्शनिक स्वरूप का विवेचन किया। ये जो विचारक थे उन्होंने किसी न किसी रूप में जो तात्कालिक राजनीतिक समस्याएँ थी उनका स्थायी और शाश्वत समाधान प्रस्तुत करने के लिए भी ये प्रतिबद्ध रहे। इनका सारा जो फोकस था वो मानव जीवन और समाज के लक्ष्य और मूल्यों की तरफ रहा।
परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत जो है उसमें मूल्य, आदर्श, इनको सर्वोपरि स्थान दिया जाता था। चाहे हम बात करें प्लेटो के न्याय सिद्धांत की या अरस्तु के मध्यम प्रजातंत्र की, लॉक के प्राकृतिक कानून या रूसो की सामान्य इच्छा, इन सब में कहीं न कहीं हमको इन तत्वों के दर्शन होते हैं। सभी सिद्धांत जो हैं वो सिद्धांत निर्माताओं की मान्यताओं से निकले हैं। उनके सामने आनुभविक तथ्य, जांच, प्रमाण आदि का कोई महत्व नहीं है। वे सभी किस बात पर की प्रकृति पर जोर देते हैं? चाहिए। उनका उद्देश्य क्या है? सुधार करना, समर्थन करना या विरोध करना। ये लोग मूल्यों, मान्यताओं को इतना ज़्यादा महत्व देते हैं कि इनके लिए राज सिद्धांत, राजदर्शन या राजविज्ञान जो है वो एक तरीके से पर्यायवाची बन जाते हैं। दूसरा जो दृष्टिकोण है राजनीतिक सिद्धांत की प्रकृति का, वो है आधुनिक दृष्टिकोण। आधुनिक दृष्टिकोण में जब हम बात करते हैं तो जितने भी नए विचारक हुए, चाहे वो डेविड ईस्टन हो, सेवाइन हो, कैटलिन हो, इन सभी ने राजनीति विज्ञान के आधुनिक सिद्धांत को व्यापक रूप में प्रस्तुत किया। इनका जो चिंतन था वो परंपरावादियों के चिंतन से अधिक अनुशासनात्मक अनुशासनात्मक माना जाता है। इन्होंने राजनीति विज्ञान के लिए एक स्वायत्त या पृथक शब्द की उत्पत्ति की। इनका ये मानना था कि परम तत्व शाश्वत सत्यों से संबंधित होने के कारण चूँकि परंपरागत जो राजनीति विज्ञान है वो केवल और केवल बौद्धिक बनकर रह गया, इसलिए अब इन्होंने यथार्थ पर बल दिया और अपने जो निष्कर्ष थे वो गणितीय परिमाणन, तथ्य संकलन, पर्यवेक्षणात्मक सत्यापन, सर्वेक्षण जैसी जो अति आधुनिक पद्धतियाँ थीं उनके आधार पर निकालने का प्रयास किया। आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत जो है वो अनुभववाद और पूर्णतः वैज्ञानिक पद्धतियों पर ही आधारित माना जाता है। इसमें मानव व्यवहार के का यथार्थ अध्ययन होता है। इसमें मूल्यों का नहीं बल्कि तथ्यों पर बल दिया जाता है। यह राजनीति को कल्पना से परे ले जाकर विज्ञान बनाने का की ओर प्रयत्नशील कहा जा सकता है। अगर हम कहें कि सेकंड वर्ल्ड वार के बाद जो व्यवहारवादी आंदोलन हुआ था उसके कारण आधुनिक जो राजनीतिक सिद्धांत का अध्ययन था उसे एक नया आयाम मिला।
व्यवहारवादी आंदोलन के समर्थकों में हम Charles Merriam, David Easton, Lasswell, Robert Dahl, Almond, Karl Deutsch आदि को देख सकते हैं। तो हमने राजनीतिक सिद्धांत की प्रकृति को देखा, परंपरागत और आधुनिक। परंपरागत जो कि कल्पना पर बल देती है, मूल्यों पर बल देती है, और आधुनिक जो कि अनुभव पर बल देती है, तथ्यों पर बल देती है, वैज्ञानिक पद्धतियों पर बल देती है। आगे हम पढ़ेंगे राजनीतिक सिद्धांत का महत्व। राजनीतिक सिद्धांत के महत्व को हम कुछ बिंदुओं के माध्यम से यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहला बिंदु है राजनीति को वैज्ञानिक स्वरूप प्रदान करना। राजनीति विज्ञान के विद्वानों का अरस्तु के समय से ही यह प्रयास रहा कि राजनीतिक व्यवहार से संबंधित ज्ञान को विज्ञान किस प्रकार बनाया जाए। राजनीति को विज्ञान की श्रेणी में लाने का मूल उद्देश्य जो था वो निरंतरताओं तथा सामान्यीकरणों की तलाश कर सुनिश्चित एवं संभावित जो व्यवहार हैं उनका संकेत देना था। जब किसी शास्त्र के अध्ययन में व्यवस्थितता का इतना अधिक समावेश हो जाए कि प्रामाणिक सामान्य नियमों के प्रतिपादन की स्थिति पैदा हो जाए और उन सामान्य नियमों से हम किसी विशेष स्थिति का अध्ययन करने में समर्थ हों और सामान्य भविष्यवाणी कर सकें, तो यह विषय विज्ञान की श्रेणी में आता है। यानी राजनीति को वैज्ञानिक स्वरूप प्रदान करने का कार्य जो है वो राजनीतिक सिद्धांत के द्वारा किया गया। दूसरा है राजनीतिक व्यवहार को जानना। राजनीति शास्त्रियों का यह भी उत्तरदायित्व है कि वे राजनीतिक जो प्रक्रियाएँ होती हैं उनका वैज्ञानिक विश्लेषण करें और राजनीतिक व्यवहार के संबंध में जो सामान्य बात, सामान्यीकरण है उसे प्रस्तुत करें, ताकि राजनीति के विशेषज्ञ होने के नाते वे जनसाधारण, अभिजन वर्ग एवं राजनीतिज्ञों के लिए राजनीतिक व्यवहार के निष्पक्ष व निडर मार्गदर्शक बन सकें। इसके लिए राजनीतिक सिद्धांत का बहुत ज़्यादा महत्व और उपयोग है। इसके द्वारा वास्तविक राजनीति के बहुत सारे स्वरूपों का ज्ञान भी हो जाता है। तीसरा बिंदु है स्वायत्त अनुशासन के रूप में स्थापित करना। राजनीति विज्ञान को एक स्वायत्त अनुशासन के रूप में प्रतिष्ठित करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण है राजनीतिक सिद्धांत को जानना। इसी कारण इस विषय में एकीकरण, सामंजस्य, पूर्व कथनीयता एवं वैज्ञानिकता लाने का प्रयास किया जाता है ताकि अन्य शोध संभावनाएँ जो हैं वो पूरी हो सकें। वस्तुतः सिद्धांत के अभाव में हम कह सकते हैं कि किसी भी अनुशासन का विकास एवं स्वायत्तता की स्थिति संभव नहीं है।
चौथा आता है राजनीतिक यथार्थ को समझना। राजनीतिक सिद्धांतों के द्वारा वैज्ञानिक जो हैं वो राजनीतिक वास्तविकताओं को समझ सकते हैं। वे अपनी वैज्ञानिक विषय सामग्री से अनुशासन में संबद्धता और संगति के तत्वों को विकसित कर सकते हैं और उसे समृद्ध स्वरूप प्रदान कर सकते हैं। अगला बिंदु है समस्याओं का समाधान खोजना। जो दो वर्ल्ड वार हो चुके हैं उनके संदर्भ में अर्नाल्ड ब्रेसट ने इस बात पर बल दिया कि वैज्ञानिक सिद्धांत को मानवता के विजय संग्राम में सबसे अधिक महत्वपूर्ण अस्त्र माना है और एक साथ शांति, विकास और बाहुल्य की समस्याओं को सुलझाने में भी सक्षम हो सकता है। इसके द्वारा मानवीय मूल्यों के जो विरोधी विचारधाराएँ हैं उनका पर्दाफाश किया जा सकता है और जो मानवेतर शक्तियाँ हैं जैसे कि युद्ध, संप्रभुता, राष्ट्रवादिता, प्रजातिवाद, इन पर नियंत्रण किया जा सकता है। अगला बिंदु है नागरिक प्रशासकों, राजनेताओं के लिए उपयोगी। अगर हम देखें राजनीतिक सिद्धांत को तो यह नागरिकों के लिए, प्रशासकों के लिए और जो राजनेता हैं उन सभी के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि इसके कारण इन्हें यथार्थवादी राजनीति के स्वरूप का बोध होता है, जिससे सही और गलत का निर्णय लेने में मदद मिलती है। अगला महत्व का बिंदु है मानव समाज की उन्नति के लिए आवश्यक। राजनीतिक सिद्धांत जो है वो मनुष्य समाज की राजनीतिक, संवैधानिक एवं वैधानिक प्रगति के लिए भी आवश्यक माना गया है। यह अनंत अनुभवों का संक्षिप्तीकरण करके नए तथ्यों को समझने में, आने वाली जो समस्याएँ हैं उनके पूर्वानुमान में और उनके समाधान को ढूँढने में सहायता करता है। आठवां और अंतिम बिंदु, शासन प्रणाली व शासकों को वैधता प्रदान करना। राजनीतिक सिद्धांत जो है वो शासन प्रणाली और शासकों के जो कार्य होते हैं उनको औचित्य पूर्णता की स्थिति प्रदान करने में अपनी भूमिका निभाता है। कभी राष्ट्रवाद के नाम पर, कभी लोकतंत्र के नाम पर, कभी समाजवाद के नाम पर अपने प्रभाव का विस्तार करता है और इस प्रकार से शासन प्रणाली एवं शासकों को वैधता प्रदान करने का कार्य करता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि राजनीति शास्त्र में व्यापक सिद्धांतों की तलाश भी की जा रही है, जो कि संपूर्ण विश्व के राजनीतिक व्यवहार को समझने में सहायक बने। हालाँकि देखा जाए तो हर शास्त्र का मुख्य उद्देश्य होता है सिद्धांत निर्माण करना और एक अच्छे सिद्धांत से सिद्धांतीकरण को और ज़्यादा गति मिलती है। विज्ञान और तकनीकी के क्षेत्रों में बढ़ती हुई प्रगति को देखकर हम कह सकते हैं कि राजनीतिक सिद्धांत की उपयोगिता और भी ज़्यादा बढ़ जाती है।